ओम क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 दक्षिण कालिके क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 स्वाहा। माँ दक्षिणा कालिके नमः। प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव। Siddh Sadhak Parivar के इस चैनल में आपका स्वागत है। चैनल में गुप्त से गुप्त दुर्लभ साधनाएं चल रहे हैं, जानने योग्य बातों पर चर्चाएं भी होते आ रहे हैं, साथ ही साथ शक्तिशाली से अति तीव्र शक्तिशाली टोटके भी दिए जा रहे हैं। तो आज के इस साधना वाले कड़ी में हम पूर्ण चर्चा करेंगे तथा पूर्ण साधना विधान देंगे ardhnarishwar Shiv Sadhna के विषय में। यह साधना shiv और शक्ति के दिव्य स्वरूप की साधना है और जीवन की समस्त कामनाओं का आधार भी है। हमारा इस कड़ी में ardhnarishwar साधना देने का उद्देश्य केवल यही है कि आप इस दिव्य साधना को सफलतापूर्वक संपन्न कर सकें और इसमें से उत्पन्न होने वाले लाभ को प्राप्त कर सकें। आप यह दिव्य साधना को किसी भी सोमवार को संपन्न कर सकते हैं। यह प्रातःकालीन साधना है। इस साधना को संपन्न करने हेतु मंत्र सिद्ध प्राण प्रतिष्ठा युक्त ardhnarishwar yantra, शक्तिमाला और नौ शक्ति बीज की आवश्यकता होती है। साधना से पूर्व साधक अपने गुरुदेव का पूजन अवश्य संपन्न करें। अगर कोई गुरु दीक्षा कहीं से नहीं लिए हैं तो स्वयं shiv जी को अपना गुरु मानकर उन्हें साक्षी रखकर उनका ही पूजन करके इसको संपन्न करें और उनसे प्रार्थना करें कि सफलता आपको इस साधना में मिले। अब आपको करना क्या है, उत्तर दिशा की ओर मुंह करके सफेद आसन पर बैठ जाएं। गृहस्थ को यह साधना अपनी अर्धांगिनी के साथ ही संपन्न करने पर विशेष लाभ प्राप्त होते हैं। साधना में पुरुष साधक सफेद वस्त्र धारण करें और स्त्रियां लाल रंग के वस्त्र धारण करें। सर्वप्रथम अपने सामने एक बाजोट पर सफेद वस्त्र बिछाकर उस पर कुमकुम से लाल किए हुए चावलों की नौ ढेरियां बना लें और प्रत्येक ढेरी के ऊपर एक एक शक्ति बीज को स्थापित करें।
और सर्वप्रथम दोनों हाथ जोड़कर भगवान shiv और महाशक्ति पार्वती की वंदन करें। और उनका वंदन ऐसा होना चाहिए जैसे आप प्रार्थना करते हैं, भगवती पार्वती के हाथों में कंकण और पैरों में नुपुर की ध्वनि हो रही है तथा भगवान शंकर के हाथों में सर्पों की फुफकार की ध्वनि हो रही है। पार्वती जी की भुजाओं में बाजबुंद की सुशोभित हो रहे हैं तथा भगवान शंकर की भुजाओं में सर्प सुशोभित हो रहे हैं। mahadev और महाशक्ति के इस दिव्य स्वरूप को मेरा प्रणाम है। आपको इसी तरह उनका वंदन करना है। अब इसके पश्चात शक्ति के नौ स्वरूपों का पूजन संपन्न करना है। गृहस्थ साधक अपनी धर्म पत्नी के साथ यह साधना संपन्न कर रहा है तो दोनों को ही साधना क्रम संपन्न करना है। Ardhnarishwar Shiv साधना को स्त्री और पुरुष दोनों ही संपन्न कर सकते हैं। नौ शक्ति चक्रों पर अभी हम जो मंत्र कहेंगे उसका उच्चारण करते हुए कुमकुम और पुष्प अर्पित करें। सर्वप्रथम है ओम अनेश्वर्य अर्धनारीश्वर महादेवाय महाशक्ति नमः। उसके बाद ओम महारूपाय ardhnarishwar महादेवाय महाशक्ति नमः। तत्पश्चात महामाया ये ardhnarishwar महादेवाय महाशक्ति नमः। ओम शांतये ardhnarishwar महादेवाय महाशक्ति नमः। ओम माहेश्वरे ardhnarishwar महादेवाय महाशक्ति नमः। ओम रक्ताय ardhnarishwar महादेवाय महाशक्ति नमः। ओम कृष्णाय ardhnarishwar महादेवाय महाशक्ति नमः। ओम उदारिणीय ardhnarishwar महादेवाय महाशक्ति नमः। ओम सुप्रभाय ardhnarishwar महादेवाय महाशक्ति नमः। इसी मंत्र को बोलते हुए आपको कुमकुम और पुष्प को अर्पित करना है। अब शक्ति चक्रों के पूजन के पश्चात अर्धनारीश्वर यंत्र स्वरूप mahadev shiv और महाशक्ति की पूजन संपन्न करना है। यंत्र का पूजन करने के पश्चात आपको करना क्या है, दूध से बना हुआ नैवेद्य आप अर्पित करें। अब इसके पश्चात पांच आचमनी जल यंत्र के पास छोड़ दें। यंत्र पूजन के पश्चात शक्ति माला से जो तीव्र Ardhnarishwar Shiv साधना का मंत्र देंगे, केवल आपको तिल माला मंत्र जाप करने हैं। गृहस्थ साधक पत्नी सहित इस साधना में बैठे हैं तो माला दोनों में से कोई एक फेर सकता है। यदि पति माला अपने हाथ में रखते हुए मंत्र उच्चारण कर रहा हो तो पत्नी पति के साथ मध्यम स्वर में उपरोक्त मंत्र का उच्चारण करते रहें। साधना के मध्य माला किसी एक को ही फेरना है, ये आप याद रखें। अब जो तीव्र Ardhnarishwar Shiv मंत्र है वो है ओम ह्रीं नमो ऐं नमो Ardhnarishwar Shiv महाशक्ति नमः। ओम ह्रीं नमो ऐं नमो Ardhnarishwar Shiv महाशक्ति नमः। ये एक छोटा सा मंत्र है, अत्यंत ही शक्तिशाली और अत्यंत ही तीव्र मंत्र है। इसका उच्चारण में आप कोई भी चूक नहीं करें। अब तीन माला मंत्र जप संपन्न करने के पश्चात शक्ति माला को यंत्र पर रख दें और shiv आरती संपन्न करें और यह प्रसाद परिवार के सभी सदस्यों में वितरित अवश्य करें। सामान्य स्वरूप की इस साधना की महिमा तो निराली है। न जाने सिद्ध साधक परिवार में इस साधना को कितने बार आजमाया गया है और हाथों हाथ सुफल प्राप्त हुए हैं। यह देखा गया है कि इस एक दिवसीय साधना को संपन्न करने मात्र से परिवार पर हुआ किसी भी प्रकार का तंत्र प्रयोग, तंत्र प्रहार स्वतः ही समाप्त हो जाता है। shiv और शक्ति की कृपा स्वरूप गृहस्थ जीवन में आ रही बाधाएं भी समाप्त होने लगती है। कई साधकों का यह तो अनुभव रहा है कि इस साधना को संपन्न करने के पश्चात संतान प्राप्ति भी सहज रूप से हुई है। Ardhnarishwar Shiv Sadhna को जब भी जीवन में प्रतिकूलता लगे, परिवार में किसी भी प्रकार की बाधा या समस्याओं का निरंतरता लगे, ऐसा एहसास हो कि परिवार के किसी ने अपने तंत्र प्रयोग से बांध दिया है, तो अवश्य संपन्न करें। Ardhnarishwar साधना की पूर्णता के पश्चात समस्त सामग्री को किसी shiv मंदिर में या शिवलिंग पर चढ़ा दें। एक बात हम यहाँ जरूर कहेंगे, इस साधना को संपन्न करने से पूर्व जो साधना सामग्रियां हैं उसको पहले से ही मंगवा के रख लें और हमसे अनुमति जरूर लें, अवश्य लें हमसे। जिनको यह दिव्य साधना संपन्न करना हो, हमारा ईमेल आईडी दिया हुआ है, वो हमसे संपर्क कर सकते हैं, उनका पूर्ण मार्गदर्शन कर दिया जाएगा। साथ में साधना में व्यवहार में आने वाले सामग्रियां भी उनके पास पहुंचा दिए जाएंगे। आज के लिए इतना ही था। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे कहे हुए बातों का, दिए हुए मंत्रों का सम्मान भी बना रहे। आज के लिए इतना ही था। ओम क्रीम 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 ह्रीम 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 हुम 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 दक्षिणा कालिके क्रीम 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 ह्रीम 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 हुम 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 स्वाहा। मा दक्षिणा कालिके नमः। प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव। जय सिद्ध साधक परिवार।